Brought you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
अभिनव, क्या दिख रहा है ग्राउंड पे?
आ, जो ग्राउंड पे अभी तक हमें, मैं ग्वालियर चंबल रीजन में था, तो जो अभी सबने बात कही उसमें अगर मैं एक लाइन एक लाइन में अगर उसको कहूँ तो BJP हारती दिख रही है लेकिन कांग्रेस जीतती नहीं दिख रही है।
वाह, काफी क्रिप्टिक, बताओ।
सरकारी नौकरी, उच्च पद और मान अब पाना हुआ बेहद आसान। लॉग ऑन करें www.kdcampus.live।
मतलब आ, कि हमें एंटी इनकम्बेंसी समझ में आ रही, लोग बात कर रहे हैं इस चीज़ की कि नहीं बहुत इतने अट्ठारह साल से सरकार हो गई है, उदाहरण देते हैं कि यार राजस्थान में बदल देते हैं, वहाँ ज़्यादा डेवलपमेंट है। प्लस जो आ, लेकिन कांग्रेस जीतती इसलिए नहीं दिख रही कि कांग्रेस के पास ऐसा कोई लीडर नहीं है जो, जैसे आप पूछ रहे थे कमलनाथ जी, मुझे नहीं लगता कि कमलनाथ जी का पूरे मध्य प्रदेश में प्रभाव है कि वो अब जाएं और उनके नाम पे वोट पड़े। लेकिन एक बहुत दिलचस्प चीज़ दिख रही जो राजदीप जी ने भी कही, हम रायपुर में जब थे तो मैं, मेरे पास वो फोटो भी है, रायपुर में कांग्रेस की जो पोस्टर थे वो इस तरह के लगे हुए थे, एकदम छोटी छोटी फोटो है भूपेश बघेल की और बाकी इधर पार्टी नेतृत्व की और बड़े बड़े सारे।
टी एस सिंह देव और
यहाँ पे जो है बड़ी बड़ा पोस्टर वो कमलनाथ का दिखता है, ये बात बिल्कुल सत्य है। लेकिन कमलनाथ जी अपने नाम पे वोट पाएंगे, मुझे नहीं लगता कि ग्वालियर चंबल और बाकी के इलाकों में उनके नाम पे वोट पड़ेगा। वोट किस पे पड़ेगा? वोट पड़ेगा जाति के आधार पे। कोई यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये विकास करा दिए, फलाना बनवा दिए। नरोत्तम मिश्रा जी के इलाके में मैं था तो ये था कि अस्पताल बनवा दिए हैं, यहाँ पर जो है आईआईटी, वो जो ट्रिपल IT या इस तरह के कॉलेज ले आ दिए हैं, लेकिन वहाँ पे भी जाति पे वोट पड़ा। नरेंद्र तोमर जो इतने बड़े नेता, कृषि मंत्री हैं, मुझे ऐसा लगता है कि BJP के केंद्रीय नेतृत्व में अपने बड़े नेताओं को इस विजन के साथ भेजा कि ये जाएंगे तो अपनी सीट के साथ साथ आसपास की सीटों पे प्रभाव डालेंगे। मसला ये फंसा है कि वो अपनी सीट पे फंसे हैं, वो अपनी सीट आज के टाइम पे उनको जीतने के लिए पूरी मेहनत करनी पड़ी। आप समझिए, नरेंद्र तोमर जब इतने बड़े नेता हैं, उनकी सीट पे, उनके सीट पे प्रभाव के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वहाँ रैली करनी पड़ रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ यूपी से आएंगे, वहाँ रैली करेंगे। नरेंद्र तोमर की सीट पे ये मसला है कि जाति फैक्टर है, तोमर है, और उनके खिलाफ जो कांग्रेस से लड़ रहे हैं वो भी तोमर है। आम आदमी पार्टी ने भी एक तोमर कैंडिडेट उतार रखा है। रविंद्र तोमर जो कांग्रेस के कैंडिडेट है वो पिछली बार उपचुनाव में विधायक रह चुके हैं और दो चुनाव हारे तो बहुत कम मार्जिन से हारे। तीसरे जो आदमी जो यहाँ सबसे ज़्यादा जो नरेंद्र तोमर को परेशान कर रहे हैं वो बलबीर सिंह डंडोतिया हैं, जो ब्राह्मण कैंडिडेट हैं। अब वहाँ पे तोमर के बाद जो सबसे बड़ी जाति है वो है दलित जाति, एससी। एससी वोट एक मुश्त क्लियर है उसको कि अपने को जाना है, हाथी पे बटन दबाना है, कोई कैंडिडेट हो। प्लस अब डंडोतिया जी के साथ है कि डंडोतिया उनके साथ आ जाए। मैं बीडी शर्मा के गांव में था जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके गांव के लोग कह रहे हैं कि बीडी शर्मा जी के बहुत इज्जत है, ये है सब है, फल, लेकिन वोट देंगे डंडोतिया को। तो कास्ट फैक्टर में फंसे हैं। फिर एक बार ये लोग कहते हैं कि नहीं रविंद्र तोमर जो है वो अपना तोमर तोमर मिल जाएंगे, लड़ाई हो जाएगी।
अब अंततोगत्वा लोग आके ये कह देते हैं नहीं बड़े नेता हैं जीत जाएंगे। ऐसे ही रीति पाठक की सीट फंसी हुई है, ऐसे ही गणेश सिंह की सीट फंसी हुई है, ये दोनों सांसद हैं, फग्गन सिंह कुलस्ते की सीट फंसी है, मंत्री हैं, और बहुत आश्चर्य नहीं होगा कि अगर ये लोग इसमें से कुछ लोग चुनाव हार जाएं। प्रहलाद पटेल के बारे में कहा जा रहा है कि हाँ ये चुनाव जीतेंगे। अब जातियों की सैंपलिंग जब हम लोग करने निकलते हैं तो समझ में आता है कि बड़ी जातियां अपने अपने कास्ट के साथ बटी हुई, जैसा हमने यूपी चुनाव में भी किया था। तो फिर चुनाव कौन डिसाइड कर रहा है? चुनाव छोटी जातियां डिसाइड कर रही हैं। छोटी जातियां मतलब मेरा इन सेंस कि जिनकी संख्या कम है, मतलब कि जैसे किसी संख्या में पचास हज़ार ये है, साठ हज़ार ये, तो जो बीस बीस हज़ार का चंक है या पंद्रह पंद्रह हज़ार का चंक है, उनका बहुत जो है मैंडेट फैक्टर है।
संख्या में छोटी आप जो बता रहे थे, एक प्रहलाद पटेल का अपवाद अगर छोड़ दें, प्रहलाद पटेल अपनी सीट पर भी मजबूत हैं और आसपास की सीटों पर भी असर डाल रहे हैं। तो BJP से जुड़े कुछ लोगों ने कहा कि हमने तो भेजे ही इसलिए है कि कमज़ोर सीटें हैं, ये जाएं और माहौल ठीक करें, और कुछ ना हो तो कम से कम जीरो से एक करें जिस सीट पे गड़बड़ है मामला। चाहे कैलाश विजयवर्गीय को भेजा गया एक नंबर पे, वो भी कांग्रेस की सीट है, नरेंद्र तोमर वाली सीट भी वैसे ही है। तो ये उनकी गुणा गणित है। और दूसरी ये भी है कि पता तो चले कि कितने बड़े नेता हैं कि एक विधानसभा में भी कर पा रहे हैं खेल कि नहीं, या सब लोग कल जो केवल नाम अदारा की तरह मोदी जी के ही भरोसे बैठे हैं। ये दूसरा फैक्टर है। तीसरा, हमें और आपको भी ये ध्यान रखना होगा कि अभी चुनाव खुल रहा है, अभी कत्ल की रात आएगी, अभी बहुत चीज़ें इधर से उधर होंगी।
जो टिकट मध्य प्रदेश में बटे, कांग्रेस और भाजपा के दोनों के जो टिकट बटे, उसमें भाजपा की देखा जाए तो जो पहली सूची आई वो दिल्ली से आई, दूसरी सूची आई वो दिल्ली से और हाई पावर तरीके से आई, क्योंकि आठ बड़े लोगों को टिकट लड़ाया गया, तीन केंद्रीय मंत्री, चार सांसद और एक भाजपा के राष्ट्र।
और उसकी मैसेजिंग क्या गई, एक मोमेंटम बना कि तमाम बड़ा नेता चुनाव लड़ रहा है आके।
उसका मैसेज दो चार दिन रहा, लेकिन जब वो बड़े नेता फील्ड पे उतरे तो उन बड़े नेताओं को जब वो फील्ड पे उतरे तो ये पता चल गया कि वो Lok Sabha चुनाव जो लड़के जीत रहे थे, वो Lok Sabha चुनाव से वो जो विधानसभा चुनाव लड़ने पहुंचे उसमें बहुत अंतर है। तो इन बड़े नेता, हाँ, तो इन आठ बड़े नेता में से पांच की हालत तो बहुत ख़राब है, एक जो है वो गंभीर स्थिति में है, दो थोड़े से कंफर्ट हैं।
प्रधानी लड़वाने कभी तो पूरी राजनीति समझ में आ जाएगी, सबसे मुश्किल चुनाव। कंफर्टेबल कौन कौन है? एक प्रहलाद पटेल,
प्रहलाद पटेल और कैलाश विजयवर्गीय अपना चुनाव निकाल लेंगे, लेकिन नरेंद्र सिंह नरेंद्र सिंह तोमर जो है वो फंसे हुए हैं और चार जो हैं वो तो ज़मीन पे लेटे हुए हैं।
अच्छा, बाकी फंसा है।
अ, हमने दिमनी में एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ देखी, जैसे भाजपा ने अपने सारे दिग्गज नेता उतारे ये सोच के कि वो आसपास की सीट पर प्रभाव डालेंगे, खुद की सीट हारी हुई जीत जाएंगे भाजपा की। लेकिन दिमनी में हमने देखा, लोगों ने हमसे ये कहा कि नरेंद्र सिंह तोमर इतने बड़े नेता थे, पहले घोड़े पे बैठते थे, अब गधे पर बैठे हैं। तो हमें कहीं ना कहीं ये भी देखने के, के लिए मिला कि वोटर्स में एक गलत मैसेज गया है कि BJP की स्थिति अच्छी नहीं है, तभी उन्हें इन नेताओं को ज़मीन पे उतारना पड़ा है हारी हुई चीज़ों को जीतने के लिए। ये चीज़ हमें कई सीटों पे देखने को मिली।